अब सब्सक्राइब करेंसे प्रेमर्केट अनलेसिस पर आप सभी का सवागत है आज है एक फ़ेफ़री टेटी टेटियट फोर थस्डेए अंड आए बस्त आशी हो नहीं हुआ है स्पेशली इंडियन परस्पेक्टिबे डोलर रोपियर जो इक्विटी मार्केट पॉल्डेक्स पहले जो आपका नर्पी डेटा के बाद ये जो रिजिस्टेंस था 104, 104.20 उसको ब्रेक किया और पुल्डेक किया इन पुल्डेक के बाद दुबारा ये श्विंग हाई को तोड़ते हैं, in such a case, डोलर इंडियन पर 106, 106.30 के तरफ अगर श्विंग हाई को तोड़ने में नाकामयाब रहते हैं, थोरा सा टाइम पास करते हैं, in such a case, हमें ये देखना हैं, ये ट्रेंड लाइन सपोर्ट के ब इस डॉलर इंडेक्स में हमें तुरा सॉफ्टनेस दिखने को मिले हैं, डॉलर रुपी अभी जो है आपका 82.97 के आसपास ट्रेड हो रहे हैं, तो रासना सेल आप्टिक्स हो रहे हैं, इमीडियेटली जो हमारे सपोर्ट है, 82.80 से 83.00, इसमें रिपीटेडली प्रेशर्स आ रहे हैं, इस जोन को तोड़ने के लिए, इसका मीन कारण क्या है, जब भी ये 82.80.90 से फूल बेकर हैं, अपवार्ड लेवल पे, ये 83.20.25 जाने ही पारे हैं, उसे पहले ही इसका टाय टाय फिश हो रहे हैं, यानि हावा निकल रहे हैं, तो ये थोड़ा सा नए नजरिय ये से डॉलार रुपी को देखने का प्रयास करना है, as of now, 82.80, 83.500 is a solid, support level, invisible hands are there, लेकिन, बहर असा केरफू हमें रहना चाहिए इस support zone में, अगर invisible hands गायब हो जाते हैं, ये रहे हैं, इसका शिफ्ट the support resistance levels downward, in such a case, हमें एक नया range मिल सकते हैं, उसके लिए आमें, पूरा सार, careful, पहना है, GBP dollar, अपका मंगल बार को and Wednesday को अच्छा का सा pullback किया है, pullback from the low, ये जो support level था, उसको अपने मंडे को तोग दिया, strong candle के साथ, लेकिन इसके low के नीचे follow through नहीं है, ये rather pullback है, अभी ये pullback के बाद हमें देखना है, ये जो 1.26, 1.26, 3.0, इस level के उपर strong close थे ते है, then this will be considered as a false breakdown, in such a case, ये जो अपका GBP dollar है, ये जो आफका GBP dollar है, there are higher possibilities, कि ये जो बार 1.28 के तरफ शर्प मुष कर ने का prior से कर से तरफ ने का वर था आफ लेकिन बार था, पर तोगए जो था से जो, जो आफका, आफका प्रौथ के ने का पर ने का पर के से तर अ तरफ अगर यहां पर दुबारा रेस्टेंस तरह के नीचे आते हैं लोग को चलेंज तरह को कुछ टाम में भी दुबारा हम देखेंगे लोग को चलेंज करेगा इंसेंटर पी आयनक्स यहां पर एक support level था 104.7 नीचे breakdown किया follow through नहीं ता फिर pullback के ओपर आगे अभी हमें यहां पर क्या यह sustain कर जाते हैं जब यह swing low को टेस्ट करेंगा उसके बाद हम दुबारा इसका नया analysis करेंगे अभी यह देखना है कि यहां पर एक strong candle close देता है यहां पहले का support अभी का resistance इसके हाई की यहां यूरो डॉलर करेंटली 1.0782 यह भी उपर में एक resistance level को टाच कर रहे है similar analysis अगर इस resistance पहले जो support था क्या था 1.08 इसके उपर अगर strong close देते हैं in such a case euro dollar is expected to sharply move upward towards 1.09,1.09,1.09,1.030 which is the fact that we are false breakdown This false breakdown means in such a case if we give strong close if we give strong close, in such a case it will consider false breakdown and a number to take it in case here on this strong close bullish close करने के लिए आने का हाया प्रबैबिनिटीज हो सेक्ट है 1.0720 के तरफ आएगा तो हम दुबारा एनलाइसिस करेंगे यूरो आयनर में यह जो सपोर्ट लेवल था 8960 से अपना 8980 उसमें ब्रेकडाउन किया अब हमें इंतेजार है अगर यहां पर एक बूलिश केंडल के साथ देते हैं इन सचिक यूरो आयनर शापली विल्मूफ तोर्थ 9060 ए 91.00 और यहां पर अगर रिजिस्टेंस लेते हैं तो फिर दुबारा सुन लोगों को किस्ट करेंगे तो डॉलार यह एन 148.3 यह बेसिक के लिए उपर के लेवल पे काफी सेलिंग प्रेशर आप रहे हैं एंड वी आट लोगी फर शार्ट सेलिंग लेकिन सेलिंग देखने का ना मोलेशन से नहीं तो बिंदक इस हमें इंतेजार करना है यह एन आयनर में भी हमें यहां पर दो स्विंग हाइस को उपर के तरफ अगर तो देगा पहले यहां पे एक स्विंग बनाया हुआ है यह एन आयनर के स्पोर्ट प्राइस है इसके हाइड के ओपर देगा फिर दुबारा इसको अगर क्लोज देता है यह एन आयनर पे एक शार्ट अप मूव हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं डॉलर के यहां प प्राइ सेक्ट्शन क्लेरिटी आने देखते हैं उसके बाद हम सुचिए उसके बाद आते हैं 80 डॉलर 80 डॉलर ब्रेक डाउट किया अभी पूल बेक के लिए कोशिश है हमें यहां पे डबल पूल बेक डबल स्विंग हाई को ग्रोने का है इन सची केस हमें एक अपार्ट म एकए ट्रॉलर ऑफटी उसके इंट से एल्टी साथ ओमार से देखेंग काहिश करते हैं ऑर क्षेफ़ का लेकित करते हैं कि यहां पर आने के बाद सब्सक्राइब हमारा जो फॉल्स ब्रेक्डाउन का टार्गेट यह टार्गेट था 76 लेकिन वहां पर नजदिक आया हुआ है अभी हमें इंतर जारे एक स्विंग करके ब्रेक्डाउन करते हैं तो एक सेलिंग प्रेशन हम एक्सक्ट कर सकते हैं और यह यह टेन द्रेशरी दिए पोर प्वांट जिरोन नाएं यहां पर imeet to resistance लेवल था 4.1516 आप पर resistance लिए यहां पर एक कर रहे हैं यह पर भी क्सिटब्स का यू जिए उट्ट कर रहे हैं रहे हैं फोर जिए इसलेंग एहां पर हम एक्सक्वक्त कर रहे हैं करेंसी पेंगरें कि अनलाइस अभी के लिए रहे हैं